तटबंध के अंदर कोसी नदी में आई बाढ़ ने सैकड़ों लोगों को बेघर कर दिया है। तटबंध के अंदर बसे हजारों लोग अब बाढ़ के कारण से सुरक्षित स्थानों पर निकल रहे हैं। इनमें से कुछ लोगों ने तटबंध पर झुग्गी बनाकर डेरा भी डाल लिया है, तो कुछ लोग अपने सगे संबंधियों और रिश्तेदारों के घर पहुंच गए हैं। जो लोग ऊंचे स्थानों पर तटबंध के किनारे शरण लिए हैं, उनकी स्थिति काफी ज्यादा मुश्किलों से भरा है। कुछ लोग तो आज भी झुग्गी बनाने के लिए ठिकाना ढूंढ रहे हैं, तो जो झुग्गी डालकर रह रहे हैं उन्हें भी काफी ज्यादा परेशानी के दौर से गुजरना पड़ रहा है। मालूम हो कि पिछले दो दिनों से नेपाल में हुए मूसलाधार बारिश के कारण कोसी नदी के जलस्तर में बेतहाशा वृद्धि हुई, जिस वजह से जलस्तर में कल रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई। कल कोसी बराज से देर रात 10 बजे चार लाख चौदह हजार साठ क्यूसेक पानी का डिस्चार्ज किया गया और जिसके चलते कोसी नदी पर बने बराज के सभी छप्पन फाटक भी खोल दिए गए। हालांकि आज कोसी नदी के जलस्तर में काफी ज्यादा गिरावट हुई है। आज सुबह कोसी बराज से दो लाख छप्पन हजार आठ सौ तीस क्यूसेक पानी को डिस्चार्ज किया गया। इस बीच कल से लेकर आज तक कोसी तटबंध के अंदर बसे दर्जनों गांव में बाढ़ का पानी फैल गया है, जिसके बाद तटबंध के अंदर बाढ़ में फंसे हजारों लोग सुरक्षित स्थानों पर आने लगे हैं। निजी नाव के सहारे या फिर सरकारी नाव के सहारे किसी तरह से लोग बचते बचाते उपयोगी सामानों को लेकर बाहर निकलकर ऊंचे स्थानों पर शरण ले रहे हैं। इन बाढ़ पीड़ितों के लिए सबसे महफूज जगह फिलहाल कोसी तटबंध ही नजर आ रहा है, जहां पर पीड़ित हजारों लोग तटबंध किनारे झोपड़ी बनाकर अपना बसेरा बनाए हुए हैं और पॉलीथीन टांग कर घर बनाकर या फिर पुराने घर का ठाठ लाकर लोग किसी तरह से तटबंध किनारे पर घर बनाकर बाढ़ की अवधि में गुजारा करना चाह रहे हैं। स्थिति फिलहाल काफी कठिन है, क्योंकि तटबंध पर हजारों लोग अपना अपना झुग्गी झोपड़ी डाल रहे हैं, जिसके चलते नए लोगों को यहां भी भारी मशक्कत करनी पड़ रही है। पीड़ितों ने कहा कि जहां भी झोपड़ी बना रहे हैं वहां कोई ना कोई रोक टोक कर रहा है, जिससे उसे काफी ज्यादा परेशानी का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि बारिश का मौसम है। ऐसे में जल्दबाजी में रहने का ठिकाना नहीं बनाया गया तो फिर बारिश उसके बाद तेज धूप से उन्हें भारी मशक्कत का सामना करना पड़ेगा। हालांकि जुगाड़ करके किसी तरह से लोग तटबंध के किनारे झोपड़ी तो डाल दिए हैं, कुछ लोग झोपड़ी बना भी रहे हैं। बता दें कि तटबंध के किनारे झुग्गी बनाकर शरण ले रहे बाढ़ पीड़ितों के सामने खाने पीने की भारी समस्या भी उत्पन्न हो गई है। खासकर बच्चे बुजुर्गों की स्थिति काफी ज्यादा दयनीय है। और बता दें कि जो भी सामान था वो धीरे धीरे कोसी नदी में बह गया। मुश्किल से कुछ सामान किसी तरह से नाव पर लाद कर यह लोग तटबंध पर पहुंचे हैं, लेकिन अब रोजी रोटी कैसे चलेगी इसकी चिंता उन्हें सताने लगी है। थक हार कर लोग सरकार की तरफ देख रहे हैं। कुछ लोगों ने कहा है कि उन्हें चूरा और पॉलीथीन दिया गया है, लेकिन चूरा और पॉलीथीन नाकाफी होगा। सहजता से अंदाजा लगाया जा सकता है कि उनके लिए कितनी मुश्किलों भरी घड़ी है।
इधर प्रशासन का दावा है कि जो भी पीड़ित है उन्हें ड्राई राशन और शिविर में भोजन का भी प्रबंध करवाया गया है। बावजूद इसके समस्या थमने का नाम नहीं ले रहा। तटबंध के अंदर बसे गांव के बाढ़ पीड़ित लोगों की माने तो सबसे ज्यादा दिक्कत मवेशियों को लेकर भी है। जल्दबाजी में पानी में फंसे मवेशियों को निकाल सके, अलबत्ता जिसने पशु को निकाला गया है और अब उनके चारे की समस्या से भी ज्यादा परेशानियों का उन्हें सामना करना पड़ रहा है।
सब चीज़ नदी में सर भस गया है। एक भी जितना खाने वाला वस्तु था वो घर का ठाट उट टाट टूट सारे भस गया गाछ वृक्ष जितना था सारे भस गया। दो तीन बकरी था वो भी भस गया।
सब चीज भसि गेलै कुछो नहि बचलै यऽ बाँस आनलियै यऽ कर्जा उठा कऽ आ हैया करै छियै हैया घरहट करै छियै जन लगबा कऽ की करबै?
कहाँ से एलियै?
निर्मलीसँ एलियै यऽ घुरम निर्मली।
कटनिया लगा कट गया, सामान वामान बहुत भस गया। यही दिक्कत है, यहाँ पर घर बना रहे हैं बांध पे।
क्या सब परेशानी हुआ?
परेशानी तो बहुत हुआ सर, कितने आदमी घर भी नहीं बनाने दे रहा है, इधर उधर भी टेंशन है, कोई देखने सुनने नहीं आता, मुखिया सरपंच सरपंच कोई नहीं।
पूरा कटिन तबाही कए कऽ घर तर बहुत भसि गेलै, कलो तीन टा भसि गेलै। आ ताहिके बाद एहिठाम घर एलियै चढ़बै लए तऽ एहिठामके लोक जल्दी चढ़बै नहि दैत रहै, पन्द्रह सोलह दिना रोकि देलकै सर। ताहिके बाद ईसब कहलियै हमरा आरके चढ़बै दए दिक्कत छै, दू साल एक सालके छओ महीना रहबऽ हमसब चलि जेबऽ, परेशानी हटि जेतै तऽ एहिठामसँ निकलि जेबै। तऽ ईसब कहै नहि नहि घर नहि चढ़ा देबऽ। ओहि बगल घर चढ़ेलियै तऽ ओहि बगलसँ उपटा कऽ एन्ने कऽ सर दए देलकै, ओन्नेसँ घर उपटा कऽ एहि बगलके देलकै। ओहिके बाद हमसब एतऽ उठा कऽ आनलियै। ओहिके बाद ईसब चढ़बै नहि दैत रहै डभारीके नवयुवक छोड़ा सब।
बाढ़ अवधि तटबंध के अंदर बसे लोगों के लिए किसी अभिशाप से कम नहीं है। प्रभावित लोग जब तटबंध के अंदर रहते हैं तो खेती बाड़ी के साथ रोजी रोटी चलती है, लेकिन जब कोसी में पानी का स्तर बढ़ता है तो उनके लिए मुश्किलों का दौर शुरू हो जाता है। एक तरफ रोजी रोटी तो दूसरी तरफ जिंदगी, बीच में फंसे बाढ़ पीड़ितों की दास्तां दर्द से भरी पड़ी है। न जाने कब इन लोगों की मुश्किलें समाप्त होंगी।